दो दोस्तों आज हम बना रहे हैं बत्वा के कोड़ी जो खाने वह टेस्टी लगता है यहां हमने बत्वियों को अच्छी तरीके से दो कर बारिक चौप कर ली हूं अब यहां हमने एक थाली में रख लिया है और फिर यहां हम एक कटोरी बेशन डाल रहे हैं और आधा कटोरी चावल कार्टा डाल देते हैं इससे बेंडिंग अच्छी होती है अब यहीं पे हमने एक मीडियम साइच का प्याज ली हूं इन्हें भी डाल देती हूं अब यहीं पे हम दो हरी मिर्च को बारिक चौप कर ली हूं इन्हें भी डाल देती हूं और थोड़ा सजीरा डाल दे दोस्तों बहुत अच्छा लगता है, बिथ हुए का पकोडी, यहां होग में थोड़ा सा tortured, ऑड़ा हम लाल विर्च पॉड़ा डाल देते हैं, आ अपने की दाल भन्हा spooky दाल पिलिप हैं, यहां भन्हा गरम और जब लगेगा हमेंग पानी की जरूरत है तब हम पानी डालेंगे उसे साग में पानी निकलता है थोड़ा सब करणा कर सबेंगे विसे यह कुअ मैं धरल दोस्तो बेदू हो रह जब बहुत ΚणE खाने में जरूर इसे बना के खाईएगा और हमारी वीडियो आप लोंग को अच्छी लगी तो लाइक जरूर करिएगा दोस्तों इची तरीके से देखिए हम सभी पाकोडी को बना लेते हैं जैस को हमें लोग फिलेम पे ही करना है कि इसका करणा चेंज हो गया इन्हें पलट देती हैं और इन्हें है आप चटनी के साथ सास के साथ इन्हें सर्व कर सकती हैं दाय के साथ देखिए कितना अच्छा पाकोडी बनके तयार हो गया दूस्तों अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक से रस इसकावी झाल झाल